जैश्रीय कृष्ण दोस्तों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि कैसे आप अपने नाम से भविश्य जान सकते हैं, हर किसी को किसी इस्तरी या पुरुष के बारे में जानने की इच्छा यह जरूर होती है, उस इस्तरी या पुरुष का सौभाव कैसा होगा, जिसके लिए हमारे जोतिश अचारिय ने अब तक आपको कई उपाय बताए हैं, जिसे देखकर आप उस इस्तरी या पुरुष के बारे में जान सकते हैं, कि उसका सौभाव कैसा होगा, जैसे उसके अंगों को देखकर, उसके चाल ढाल को देखकर, या फिर उसके खान पान को देखकर, उसके सौभाव के बारे में अंदाजा लगाया जा सकता है, इसी क्रम में आज हम आपको एक और चीज बताने जा रहे हैं, जिसके बारे में जान कर आप उस इस्तरी या पुरुष के सौभाव के बारे में जान सकते हैं, आपको पता है कि किसी व्यक्ति के जीवन में अक्ष से शुरू होता है तो ऐसे व्यक्ति प्यार के रिष्टों को काफी महत्व देते हैं लेकिन बहुत जादा रोमेंटिक नहीं होते हैं एक्षर वाले सुंदरता को काफी पसंद करते हैं और खुद भी बहुत सुंदर होते हैं इनकी एक खासित होती है कि ये अपनी बात सबसे नहीं कहते हैं इनके जीवन में हर चीज देर से हासिल होती है लेकिन जब भी सफलता मिलती है तो वो सफलता की चरम सीमा होती है इनका जीवन संगर से भरा होता है लेकिन ये मनजिल को पा ही लेते हैं ये धोके बास बिलकुल नहीं होते हैं और ना ही ये धोके बाजी को पस लेकिन इनमें एकदोश होता है, ये क्रोधी सवभाव के होते हैं. बी अक्षर वाले लोग, इस अक्षर के लोग सवेदन शील और रोमेंटिक होते हैं. इन पर छोटी छोटी बाते काफी असर डालती हैं. इन्हें मनाना काफी आसान होता है. बी अक्षर वाले व्यक्ति सेक्स लाइफ पर काफी भरोसा करते हैं. इसलिए अक्षर इस नाम के व्यक्ति प्रेम विवाह करते हैं. ये सौंदर ये प्रेमी प्रकरती से सनहीं रखने वाले होते हैं. इनके लिए पैसा भी काफी महतपून होता है. ये लेन देन भी बहुत कर ये आमतोर पर हिम्मती होते हैं. इसलिए इस नाम की लोग अक्सर सेना या दूसरे किसी जोखम भरे काम में अपना करियर बनाते हैं. इन्हें अपनी मेहनत पर भरोसा होता है और आमतोर पर इस नाम की लोग धनवान भी होते हैं. इनके बड़ बोलेपन की कारण इनको घमंड होने की संख्या मिल जाती है। इसलिए इनके दोस्त बहुत जादा नहीं होते हैं लेकिन जो होते हैं वो काफी पक्के और गहरे होते हैं। C. अक्षर वाले लोग हर दिल अजीज और मिलनसार होते हैं। C. अक्षर वाले व्यक्ति समाजी कारियों में बढ़ चड़कर हिस्सा लेने वाले होते हैं। इनके लिए लोगों की भावनाएं काफी माइने रखती हैं क्योंकि ये खुद भी काफी भावुक होते हैं। देखने में भी C. नाम के लोग काफी अच्छे होते हैं। जो भी करियर चुनते हैं उसमें खासा काम्याब होते हैं। क्योंकि इनके काम से जादा इनके व्यवहार से लोग खुश होते हैं। जिसका फाइदा इनके प्रफेशनल लाइप को मिलता रहता है। लक्ष्मी जी की भी इन पर खास महरबानी होती है। कुल मिला कर ऐसे लोग काफी संपन होते है। दी अक्षर अपनी मेहनत के दम पर ये काफी आगे जाते हैं। इस नाम के व्यक्ती काफी जिद्धी सौभाव के होते हैं। डियक्षर से जिन लड़कों का नाम शुरू होता है वे बातों के जादुगर होते हैं लड़कियां उन पर तितलियों की तरह मंडराती रहती हैं मगर वो एक समय में एक ही रिष्टा निभाते हैं यूं तो उनकी किस्मत में फालतु प्यार नहीं लिखा है लेकिन जब भी प्यार करेंगे ऐसे व्यक्ति से करेंगे जो उनके आंतरिक सभाव को समस्ता हो और इस नाम की अधिकांश लड़कियां किसी व्यक्ति से मन ही मन प्यार करती हैं और करती रह जाती हैं अक्सर बढ़ती उम्र तक इसी इंतिजार में रहती है कि वह प्यार इनके पास लॉट आएगा इह अक्षर वाले व्यक्ति बहुती बोलने वाले होते हैं लेकिन जादा बोलने के कारण ये हमेशा खत्रों में पढ़ जाते हैं ये लोग बड़े ही दिलफेक होते हैं ये काफी मजाकिया सुभाब की भी होते हैं इह अक्षर वाले व्यक्ति सेक्स के प्रती काफी आकरशित होते हैं इसलिए इनके लिस्ट में लड़के लड़कियों की पूरी जमात होती हैं ये जो भे रिष्टा निभाते हैं उसके प्र से मंद और जरूरत से जादा लोगों की मदद करने वाले होते हैं इस सक्षर से लोगों की जिंदगी प्यार से शुरू होती है और प्यार पर ही खत्म हो जाती है ये व्यक्ति सभी कार्य दिल लगा कर करते हैं इन लोगों की खासित होती है कि ये जहां भी जाते हैं वहां लो ये लोग जिन्दगी में हर चेज का लुप्त उठाते हैं अपनी मनमोहक छवी से लोगों का दिल जीतने वाले होते हैं जी और एच चक्षर वाले लोग बेहत ही धार्मिक सौभाव के होते हैं ऐसे लोग अपनी जिन्दगी को अपने अनुसार जीने का प्रयास करते हैं तथा इनको किसी अन्य व्यक्ति का अपने जीवन में दखल देना बरदाश नहीं होता ये लोग शक्य सौभाव के भी होते हैं वहीं जिन लोगों का नाम एक चक्षर से शुरू होता है वे लोग अपने में ही रहना पसंद करते हैं और सफलता प्राप्त करने के लिए समर्पित होते हैं जिन लोगों का नाम आई अक्षर से शुरू होता है उन लोगों में किसी को प्रेडित करने का समर्थ्य होता है इस परकार के लोग अपने जीवन को आदर्श बनाने में सक्षम होते हैं तथा इनके विज्ञान कला आदी में दिल्चस्पी होती है परन्तो इस परकार के लोग चिंता और भई आदी से घिर जाते हैं ये अक्षर के लोगों के जीवन में कोई धहरे नहीं होता और ये लोग अपने जीवन को बस जीने के लिए जीते हैं ये लोग बेहद ही आलसी होते हैं अपने जीवन में किसी भी चीज को हासिल करने के लिए कोई दिलजस्पी नहीं लेते K और L लोग चरम को दर्शाता है आकशर वाले लोग बेहत प्रबंदिग और बैतरीन सुभाव वले होते हैं और जीवन के बहुत से शेत्रों में सफलता प्राप्त करने में सक्षम साबित होते हैं लेकिन इनको जीवन में कई बार धुरगटना का शिकार होना पड़ता है M. अक्षरवारे लोग बिना सोचे समझे नतीचे बेर पहुँशने में माहिर होते हैं वे अपने जीवन को प्लान नहीं करते बारी परस्तितियों को जेलते हुए आगे बढ़ते हैं इन लोगों का गुस्ता बहुत तेज होता है और बहुत जल्द ही आवेग में आ जाते हैं एन अक्षरवारे लोग एक बहुत ही अच्छे वक्ता और लेखक साबित होते हैं ऐसे लोगों में जलन बहुत जादा होती है जो उनको किसी से मेल जोल नहीं रखने देती ओ अक्षर प्रती बदता और समर्पन को दर्शाता है और व्यक्ति को जिम्मेदार बनाता है वही पी शक्ती का प्रतीक है किसी की परिशानियों से उन्हें जादा फर्क नहीं पड़ता क्यों अक्षर वास्त विक्ता को दर्शाता है और ये लोग बहुत ही निडर होते हैं वही आर अक्षर संभावनाओं का प्रतीक है आर शब्द वाले लोग बेहद ही हार्ड वर्किंग और भावुक होते हैं जिन लोगों का नाम S अक्षर से शुरू होता है वे लोग अपना काम पूरा करने के लिए हर संभाव परयास करते हैं ये अक्षर शुरूवात का भी प्रतीक है ये लोग अपने अतीज से जादा सीख नहीं लेते और भविश्य में भी समान गल्ती धोहराते हैं अक्षर T प्रगर्ती का प्रतीक है ये लोग भावु को और सवेद्राओं से घिरे होते हैं इन लोगों को आत्म विदा सीखने की बहुत जरूरत होती है ये अक्षर के लोग लकी साबित होते हैं ये अपने साथ हुई बई मानी और दुर विवहार को भूल नहीं सकते वहीं वी अक्षर के लोग स्वाभी मानी होते हैं तता यह किसी की मदद लेना पसंद नहीं करते यह भरोसे मंद होते हैं वो बहुत व्यवहारिक होते हैं जिन लोगों का नाम डबल्यू से शुरू होता है उन्हें जीवन में जोखिम उठाने में मज़ा आता है परन्तु यह अपने साथ दूसरे के लिए भी समस्या बन सकते हैं एक्स नाम वाले लोग भरोसे मंद नहीं होते और यह अपना किया हुआ वादा नहीं निभाते तता हमेशा धोका देते हैं वाई अक्षरवारे लोग कभी भी अपने जीवन में सही चुनाव नहीं कर पाते इन में किसी चीज की निड़ने लेने की शमता बहुती कम होती है वहीं जिन लोगों का नाम जेड अक्षर से जुड़ा होता है वहें बहुती आशावान और विवहरिक होने के साथ ही साथी जमीन से जुड़े होते हैं इसी के साथ ही दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए अपने दोस्तों रिष्टेदारों के साथ शियर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए साथी साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सके धन्यवा दोस्तों